ध्रुव जुरेल वो विकेटकीपर बल्लेबाज जिसने भारत और इंग्लैंड की टेस्ट सीरीज में धाकड़ प्रदर्शन किया है। अब उनकी तारीफ के कसीदे कई क्रिकेट स्पेशलिस्ट पढ़ रहे हैं। उनके बारे में ये स्पेशलिस्ट कह रहे हैं कि उनके अंदर धोनी जैसी काबिलियत है। जुरेल जिन्होंने राजकोट में डेब्यू किया, राजकोट में जुरेल ने दिखाया कि उनमें प्रतिभा तो कूट कूट कर भरी है। पहले मैच में उन्होंने 46 रन बनाए और दो कैच लिए। वहीं बेन डकेट का भी जिस तरह उन्होंने रन आउट किया, उसने खूब सुर्खियां बटोरी है। पर असल मायने में ध्रुव के दमदार प्रदर्शन की झलक रांची में दिखी। रांची टेस्ट में ध्रुव जुरेल ने दोनों ही पारियों में मैच जिताऊ पारियां खेली। पहली पारी में वो 90 रन बनाकर आउट हो गए, वहीं दूसरी पारी में उनचालीस रनों पर नाबाद लौटे। वहीं रांची में उन्होंने कुल तीन शिकार किए। रांची और राजकोट के प्रदर्शन के बाद अब सवाल ये उठ रहे हैं कि क्या ध्रुव जुरेल टेस्ट क्रिकेट में परमानेंट विकेट कीपर बन सकते हैं? क्या वो महेंद्र सिंह धोनी की परंपरा को आगे चला सकते हैं? धोनी ने टेस्ट क्रिकेट से 23 दिसंबर 2014 को रिटायरमेंट लिया था। उसके बाद कुल नौ एक विकेट कीपर टीम के लिए स्पेशलिस्ट विकेट कीपर के तौर पर खेले। उनमें पार्थिव पटेल जैसे विकेट कीपर भी शामिल रहे, जिनके धोनी से पहले डेब्यू हुआ था। वहीं नमन ओझा भी शामिल रहे, जिन्हें धोनी के रिटायरमेंट होने के बाद भी मौका मिला। लेकिन ऋषभ पंत धोनी के बाद सबसे सफलतम कीपर रहे हैं। हालांकि मौके रिद्धिमान साहा को मिले हैं। लेकिन रांची की धरती पर ध्रुव जुरेल ने जिस तरह रुझापन अपनी पारी में दिखाया, उससे एक बात तो साबित हो गया कि उनमें दम तो है, बल्ले से भी और विकेट कीपिंग से भी। रोहित शर्मा ने मैच के बाद जुरेल समेत इस सीरीज में डेब्यू करने वाले खिलाड़ियों की खुलकर तारीफ की। वो बोले, जिनमें टेस्ट क्रिकेट की भूख है वही खेलेंगे। यानी कि एक तरफ से रोहित ने यह हिंट तो दे दिया कि ध्रुव जुरेल टेस्ट क्रिकेट में कंटिन्यू करेंगे, वहीं ईशान किशन किस तरह से टीम से बाहर चल रहे हैं, ऋषभ पंत इंजर्ड है, ऐसे में ध्रुव जुरेल ने एक तरह से मौके को अच्छी तरह से भुनाया है।